डेली कनेडियन न्यूस बुलेटिन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्रैक टीवी कैनेडा में विफाकी इंतखाबात के हवाले से एंगिस रीड इंस्टिटूट का सर्वे कैनेडा की कन्सरवेटिव पार्टी के राहनुमा एंड्रियो शेयर के साबिक पौजियों से मुतातित वादे तक्रीब के दौरान कैनेडियन वजीर खार्जा को है तिजाच का सामना एरानी सदर से मुलाकात का एरादा नहीं है सदर ट्रॉम्प साओधी तेल तंसीबात हमला किद्दे मेनाई कशीदगी का खत्रा बढ़ गया हैडलाइज आपने जौनी खबरों की तक्सील चामल करेंगे इस प्रेक के बाद Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home For the past 26 years we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream Do it once, do it right Area Encllave के एन वस्त में, मदीना मॉल एंड रेजिदेंसी, मर्गला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए, वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमेनिटीज के साथ, दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्शरी, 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 लग्श लाइफ स्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट मिला जैसा, रोशन और कुछादा, बुकिंग और तफसीलात के लिए, अभी कॉल करें मैं अपने ओवर्सीज पाकिस्तानी बहनों और भायों के लिए ला रहा हूँ, एक शांदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिदेंसी, तफसीलात के लिए, राप्ता कीजिए, शराज बदर, 519-807-8771, एमेल कीजिए, शराज at propertybrothers.com आयोवेदिक प्रेक्टिशनर वैर्द्य हरीश्वर्मा से अपनी सेहब को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बिमारी या रोग के बारे सलाले 416-804-1500, 416-804-1500, 250-Buvet Drive East Unit 601, Brampton आयोवेद दुनिया का सबसे प्राची मेडिकल सिस्टम है, गुटनो का दर्ध यानि आधराइटस, डापटीज, कुलाइटस या फिर थवचा के रोग जैसे सफेद दाग यानि वटी लेगो, सुराइसिस, एक्सीमा आदी का आयोवेद में कैसे होता है इलाज, देखें, क टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राप्ता करें, 416-804-1500, 416-804-1500, कैनड़ा से खबर शामल करेंगे, आपको बताए, कैनड़ा में विफाकी इंतखाबात की मोहिम जारी है, जिसमें लिबरल्स और कंसरवेटिव एक दूसरे को टक कर दे रहे हैं इस हवाले से देखते हैं सर्वे रिपोर्ट, कैनड़ा में विफाकी इंतखाबात की मोहिम जारी है, जिसमें लिबरल्स और कंसरवेटिव एक दूसरे को टक कर दे रहे हैं, सी पी सी ने अपनी बुनियादी मजबूती को बरकरार रखा है, जबके एंड्रियो शियर को आनने की कोशिश की गई है कि कैनड़ा में विफाकी इंतखाबात से चंद हफते कबल बोर्टर के साथ क्या हो रहा है, तहकीक में जो कुछ पाया गया है वो मखफी है, ताहां मुम्किना तोर पर जोस्ट्रिंग ट्रोडो उन बोर्टर से फाइदा उठाने की कोशिश कर र इस सवाल पर उन दोनों रहनुमाओं में से कौन बहतर वजीर आज़म बनेगा ताहम कैनड़ा यकसा तोर पर तक्सीम है, पचास फीसद ने ट्रोडो जबके पचास फीसद ने शियर के हख में अपनी राए का इसहार किया, मजबूवी तोर पर चवन फीसद ने शियर के कैनड़ा का कहना है कि उनकी पार्टी है, वो यकीनी तोर पर इस मोहिम में उसकी हमायत करेंगे जबके चालिस फीसद अब भी इस हवाले से गोर कर रहे हैं, लिबरल्स ने उन बिला मुकाबला वोटरों में फाइदा उठाया है, इस ग्रूप के अंदर चालिस फीसद 2015 से ज़ादा आहम है, कुछ बात करेंगे लिबरल्स रानुमा जस्टिन टूडू ने दो बड़ी पॉलिसी के वादे किये जिनका मकसद मतवस्त तबके के खानदानों की जिन्दगी को मजीद आसान बनाना है, मजीद एहवाल इस रिपोर्ट में, लिबरल्स रानुमा जस् करने का वादा किया, लिबरल्स का कहना है कि वो एक साल में 147 हजार डॉलर तक कमाने वाले अफराद के लिए बन्यादी जाती रकम तकरीबन दो हजार डॉलर तक बढ़ा देंगे, टूडू ने टेली कॉम कमपनियों के साथ मिलकर कम कीमत के मनसूबे पेश करने के लिए, स का कहना था कि जब भी कैनेडियन से मिलता हूँ तो मुझे अकसर महंगी फोन बिल्स की शिकायत सुनने को मिलती हैं। के माबेन फाजी महाइदा करने की तजवीज कर रहे हैं। ये खानून साथ वादा है कि साथ फाजियों के इज़त की जाएगी और उन्हें बरवख खिद्मात पर आहम की जाएंगी। कीनो को में साथ फाजियों के मजमें से खताब करते हुए शेयर का कहना था कि हमारे फाजी हमारे हीरो हैं। पारलिमेंट ट्रेडी बजट आफिस की जानेट से तकमीना लगाया है कि साथ फाजियों की रुकी हुई दरखास्तों का पूरा करने के लिए दो साल में 50 मिलियन डॉलर्स दरकार होंगे। वाज़ रहे कि साथ फाजियों की रुकी हुई दरखास्तें कैनेडा की विफा की हुकूमत के लिए एक बड़ा मसला रहा है। कैनेडा से खबर शामल करेंगे आपको बताएं कैनेडा में एक टाउन हॉल में नैशनल कांसल आफ कैनेडियन मुस्लिम के जिरे इहतेमाम तकरीब को उस वक्तसर कर दिया गया जब कैनेडियन वजीर खारजा क्रिस्टिया फ्री लैंड को एतज़ाच का सामना करना पड़ा कैनेडा में एक टाउन हॉल में नैशनल कांसल आफ कैनेडियन मुस्लिम के जिरे इहतेमाम तकरीब को उस वक्तसर कर दिया गया जब कैनेडियन वजीर खारजा क्रिस्टिया फ्री लैंड को एतज़ाच का सामना करना पड़ा मुझाहरीन ने वेनिसवेला की अज़ादी और साओधी अरब को असले की फरोग रोक ने जैसे मौमलात उठाने पर एतज़ाच किया जिसके बाद मुन्तजमीन ने इस प्रोग्राम को रोग दिया ये वाकिया कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन टूडो के काले रंग के मेकप में मतनाज़ा तसावीर सामने आने के बाद पेश आया है वाके पर फ्रेलाइन की चानिप से बायान आया था कि कैनेड़ा में नसल परस्ताना फेल की कोई गुनजाईश नहीं है उनका कहिएन था कि टूडो की माफी काले कुबूल है क्योंकि वो मुखलिस है ताउंट हॉल में उनका कहिएना था कि कैनेडियन पर मनसर है कि वो टूडो की माफी कुबूल करते हैं या नहीं कुछ बात करेंगे अमरीकी सदर डॉनल ट्राम्प ने इरानी सदर हसन रूहानी से मुलाकात ना करने का इरादा जाहर कर दिया है मसी चांदे हैं इस रिपोर्ट में अमरीकी सदर का सहाफियों से बात करते हुए कहना था कि किसी भी बात का इमकान मुकमल खतम नहीं होता एक सवाल के जवाब में डॉनलर्ड ट्रम्प ने कहा कि अक्वाम में मुटतेदा जॉर्नल एसम्डी इसलास के मौके पर मेरा एरानी सदर से मुलाकात का एरादा नहीं ताहम उनका मतलब ये नहीं कैसा नहीं हो सकता वाज़ रहे कि साओधी अरब में ओयल की तनसीबात पर हमलों के बाद अमरीकी सदर ने एरान पर इंतहाई सखपाबंदिया आइद करने का भी ऐलाम किया जबके उन्होंने इशारा दिया कि वो फौदी तसादम नहीं चाहते थे सदर ट्रॉम्क का कहना था कि नई पाबंदियों में एरान के मरकजी बैंक और उसकी सलामती के फंड्स को फोकस करेंगे आगे बढ़ेंगे खबर शामल करेंगे खते में नई कशीदगी का खत्रा बढ़ गया साओधी अरब ने इरान को तेल की तनसीबाद पर हमलों का जम्मेदार करार दे दिया मजीद हैवाल इस रिवोट में खते में नई कशीदगी का खत्रा बढ़ गया سعودی عرب نے ایران کو تیل کی تنصیبات پر حملوں کا ذمہ دار قرار دیا سعودی وزیر مملکت برائے امور خارجہ عادل الجبیر نے کہا ہے کہ پورا یقین ہے کہ حملہ یمن سے نہیں شمال کی جانب سے کیے گئے حملوں میں عالمی توانائے کی سیکیورٹی کو بھی نشانہ بنایا گیا انہوں نے کہا کہ سعودیہ اپنے اتحادیوں سے آئندہ کے اقدامات پر مشاورت کر رہا ہے تحقیقات کے نتائج کے منتظر ہیں دوسری جانب ایرانی وزیر خارجہ جب واد ضریف کا کہنا ہے کہ ایران پر پابندیاں امریکی دیپریشن کی علامت ہیں ایک ہی ادارے پر بار بار پابندیوں سے ظاہر ہے کہ امریکی دباؤ کی پالیسی ناکام ہو گئی ہے ادھر پاس داران انقلاب گارڈز نے خبردار کیا ہے کہ جس ملک نے ایران پر حملہ کیا اسے میدان جنگ بنا دیں گے اسے کے ساتھ ایٹیک ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو سے پھر وقت اتنا ہی مزید خبروں اور آپ دیچس کے لیے دیکھتے رہیے ٹاک ٹی وی